नमस्कार साथियों, एक बार फिर हाजिर हम आप साथ एक नए और बहुत महत्वपूर्ण वीडियो के साथ। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बात करेंगे सरकार की तरफ से जबरदस्त तोहफा दिया जा रहा है गरीब परिवारों को, यानी होली का बड़ा गिफ्ट। अब सिलेंडर आपको दिया जाएगा मात्र तीन सौ पचास रुपये में। जो सिलेंडर आपको चार सौ पचास रुपये में दिया जाता था गरीब परिवारों, उज्ज्वला गैस कनेक्शन धारियों को, वही सिलेंडर मात्र तीन सौ पचास रुपये में, यानी सौ रुपये की यहाँ पे कटौती की गई है सरकार के द्वारा। साथ ही साथ दो राज्य हैं जहाँ पर दो सिलेंडर और तीन सिलेंडर आपको फ्री दिया जा रहा है। जैसा कि पहला सिलेंडर सरकार की तरफ से आपको दीपावली पे दिया गया था, अब दूसरा सिलेंडर आपको होली पर दिया जाएगा। तो जल्दी करें, अदरवाइज ये आपको नहीं मिलेगा। आज इस वीडियो में जानेंगे कि कैसे आप इसका आवेदन कर सकते हैं, साथ ही साथ कहां पे आपको जाना है जहां पर आपको ये सिलेंडर फ्री में दिया जाएगा। साथ ही साथ महिलाओं को एक हज़ार रुपये, बारह सौ पचास रुपये की किस्त जो कि हर दस तारीख को दी जाती थी, वो आपको दे दी गई है। तो अगर इन सभी योजनाओं का लाभ लेना चाहते हैं तो वीडियो तक अंत तक बने रहिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को पूरा लास्ट तक देखेंगे तो सारी जानकारी आपको यहाँ पे मिलने वाली है। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि अगर बात की जाए, सरकार की तरफ से गरीब परिवारों को बड़े तोहफे दिए जा रहे हैं। राशन आपको दिया जा रहा है, साथ ही साथ आपको सिलेंडर भी दे रही है सरकार। यानी आपका फ्री वाला सिलेंडर मिलेगा तभी जब आपको उज्ज्वला गैस कनेक्शन आपके पास होगा। यानी सरकार एपीएल अंत्योदय राशन कार्ड धारकों को सरकार की तरफ से आगामी त्यौहार को ध्यान में रखते हुए एक एक हज़ार रुपये की किस्त भी आप सभी महिलाओं के खाते में भेज दी है। साथ ही दो सिलेंडर आपको फ्री दिए जा रहे हैं। और आज इस वीडियो में पूरे डिटेल के साथ समझेंगे कि किनको यह योजना का लाभ मिलेगा और आगे आपको क्या करना पड़ेगा। यानी गरीब परिवारों को जिनकी आर्थिक स्थिति सही नहीं है, सरकार की तरफ से होली का बड़ा गिफ्ट भी मिल रहा है। यानी उनके बच्चों की साथ ही साथ महिलाओं की यहाँ पर बड़ी रकम सरकार की तरफ से दी जा रही है। यानी उज्ज्वला गैस कनेक्शन धारियों को साल में दो एलपीजी सिलेंडर जो हैं रिफिल मुफ्त देने का ऐलान किया था सरकार ने, जिसके तहत पहला सिलेंडर आपको दीपावली पर दिया गया था, जबकि दूसरा सिलेंडर आप आपको मिलेगा होली के मौके पे। जैसा कि 25 मार्च को होली है, उसके पहले ये सिलेंडर आपको दे दिया जाएगा। सबसे पहले अगर आप उज्ज्वला गैस कनेक्शन के लाभार्थी हैं और अंत्योदय राशन कार्ड धारी हैं तो आपको यह सिलेंडर दिया जाएगा। यानी आपको अपने नज़दीकी गैस एजेंसी में जाना होगा जहां से आपने आवेदन किया था। जैसे कि बहुत सारी महिलाएं हैं जो कि आप गैस गैस एजेंसी से आवेदन किए थे उज्ज्वला गैस कनेक्शन का, तो वहां पे आपको सिलेंडर भी दिया गया था, साथ ही साथ आपको चूल्हा भी दिया गया, गया था और इसी कड़ी में आपको वहीं से यह सिलेंडर मिलने वाला है, यानी फ्री में। तो होली का बड़ा गिफ्ट यहाँ पे महिलाओं को सरकार की तरफ से दिया जा रहा है। प्रधानमंत्री उज्ज्वला गैस के दूसरे चरण में होली पर्व पर प्रदेश की महिलाओं को दूसरा सिलेंडर रिफिल मुफ्त दिया जाएगा। यह एक दशमलव पचहत्तर करोड़ लोगों को सीधा फायदा होगा। यानी उत्तर प्रदेश सरकार जो है वो आपको यह सिलेंडर दे रही फ्री में।
यानी पहला सिलेंडर दे चुकी है जो कि आपको दीपावली पर दिया गया था। अब दूसरा सिलेंडर आपको बड़े त्यौहार होली यानी रंगों के त्यौहार पर आपको ये सिलेंडर दिया जाएगा। यानी योगी सरकार प्रधानमंत्री उज्ज्वला गैस के कनेक्शन के तहत साल में दो सिलेंडर मुफ्त देने का निर्णय किया था। इसी क्रम में पहला सिलेंडर दीपावली पर और दूसरा सिलेंडर होली के पर्व पर मिलने जा रहा है। प्रदेश में प्रधानमंत्री उज्ज्वला गैस के अंतर्गत लगभग एक दशमलव पचहत्तर करोड़ लाभार्थियों को निःशुल्क सिलेंडर रिफिल वितरण कराए जाएंगे। योगी सरकार ने वित्त 2023 और 24 में 2312 करोड़ रुपए का बजट इसमें प्रस्तावित किया है। तो अब महिलाओं को फ्री में दिया जाएगा सिलेंडर। साथ ही साथ अगर मैं बात करूं यहां पर उत्तराखंड प्रदेश की तरफ से यहां पर गरीबों को साल में तीन सिलेंडर मुफ्त मिल रहे हैं और आगे भी मिलते रहेंगे, जैसा कि सरकार ने यहाँ पे अपडेट दे दिया है। सस्ती दरों पर नमक भी मिलेगा। साथ ही साथ बजट में गरीबों के कल्याण से जुड़ी इस योजना के लिए सरकार ने पाँच हज़ार छः सौ अंठावन करोड़ का प्रावधान किया है। इसमें से समाज कल्याण ने दो हज़ार सात सौ छप्पन करोड़, अनुसूचित जनजाति कल्याण के लिए यहीं दो हज़ार एक सौ चौरासी करोड़, जनजाति कल्याण के लिए सात सौ अठारह करोड़ का प्रावधान किया है। तो यानी अब उत्तराखंड सरकार भी आपको लगातार इसी तरह तीन सिलेंडर आपको फ्री देगी, जैसा कि साल में उज्ज्वला गैस कनेक्शनधारियों को यहाँ पर बारह सिलेंडर सरकार प्रोवाइड कर रही है। जो सिलेंडर आपको चार सौ पचास रुपये मिलते थे वो सिलेंडर अब मात्र तीन सौ पचास रुपये में मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पे प्रधानमंत्री जी स्वयं यहाँ पे सौ रुपये की जो कि यहाँ पे कटौती की गई है गैस कनेक्शन में, यानी महिलाओं के लिए जो उज्ज्वला गैस कनेक्शन है उन्हें अब सौ रुपये कम देना पड़ेगा। साथ ही साथ यहाँ पे बात करें तीन सौ रुपये की आपको सब्सिडी सरकार देती थी, जिसे दो हज़ार चौबीस इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस था, जिसे एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है। यानी अब यह आपको दो हज़ार पच्चीस तक यानी इकतीस मार्च दो हज़ार पच्चीस तक ये आपको मिलता रहेगा सब्सिडी के तौर पर। इसी कड़ी में अगर मैं बात करूँ यहाँ पर गरीब परिवारों को एक एक हज़ार रुपये की धनराशि भी दी जा रही है, जो कि हर दस तारीख को आपके खाते में भेज दी जाती है। जैसा कि अभी छत्तीसगढ़ सरकार ने यहाँ पे एक एक हज़ार रुपये की यहाँ पे धनराशि महिलाओं के खाते में भेजी है, वहीं मध्य प्रदेश सरकार भी महिलाओं के खाते में बारह सौ पचास रुपये की किस्त जो कि जारी करती है हर दस तारीख को। तो अभी यहाँ पे लाडली बहना योजना के माध्यम से एक तारीख को ही यह धनराशि डीबीटी के माध्यम से महिलाओं के खाते में भेज दी गई है। तो इसी कड़ी में यह सारी योजनाएं महिलाओं के पक्ष में सरकार की तरफ से चलाई जा रही है। महिलाओं को आत्मनिर्भर, सशक्तिकरण तथा उन्हें समाज में सम्मान मिले, इसके लिए सरकार बड़ी-बड़ी योजनाएं चला रही हैं। तो फ्रेंड्स, इसके अलावा भी आपके मन में कोई प्रश्न है जिसे आप जानना चाहते हैं, कमेंट आप जरूर करिएगा, उस पर मैं आपको अलग से वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। साथ ही साथ मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स, बहुत सारे व्यूअर हैं जो लगातार मुझे फ़ोन भी करते हैं, साथ ही साथ व्हाट्सएप कमेंट करते हैं कि सर हमारी ज़मीन है उस पर खेत का जो कि क्षेत्रफल निकालना है, चाहे आप उत्तर प्रदेश से हो, मध्य प्रदेश से हो, झारखंड से हो, यहाँ पर मैंने hectare के बारे में आपको बताया है, यानी hectare को bigha में कैसे बदलें, साथ ही साथ बिस्वा में कैसे बदलें, साथ ही bigha में कन्वर्ट करें, एकड़ में कन्वर्ट करें, डिसमिल में कन्वर्ट करें, मारला में, एक कनाल में। तो बहुत सारे प्रदेशों के अलग अलग यूनिट इस्तेमाल की जाती है, तो मैंने इस पर बहुत सारे वीडियो भी प्रोवाइड किए हैं। साथ ही साथ इसी कड़ी में अगर मैं बात करूं यहाँ पर, तो आपके खेतों का आकार जैसा कि आपने देखते हैं वर्गाकार हो गया, आयताकार हो गया, त्रिभुजाकार हो गया, समलम चतुर्भुज के आकार का हो गया, या आप बात करें यहाँ पर टेढ़ा मेढ़ा खेत है जिसकी लंबाई अलग अलग है, ऐसे खेतों का क्षेत्रफल साथ ही साथ इनका बंटवारा कैसे करें, इस पर मैंने लगभग आपको बताऊं तो 300 प्लस वीडियो मिलेंगे जिसमें से आपको सारे प्रश्नों का जवाब मिल जाएगा। यानी आपके बहुत सारे प्रश्न रहते हैं कि सर हमारी ज़मीन है और इस ज़मीन का बंटवारा कैसे करें, साथ ही साथ कोई प्रॉपर्टी आप खरीदने जा रहे हैं, जैसा कि अगर मैं बात करूं ज़मीनी संबंधी बहुत सारे लोग कार्य भी करते हैं और कुछ ऐसे भी व्यक्ति हैं जिन्हें जानकारी नहीं होती है कि ज़मीन खरीदने से पहले क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखना है। यानी खतौनी से लेके आपको यहाँ पर हिस्सा प्रमाण पत्र और आपका खसरा और ज़मीन की लोकेशन, ये सब मायने रखती है। अगर ये डॉक्यूमेंट्स आप सही तरीके से नहीं चेक करते हैं तो आपके जो पैसे हैं वो फंस सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आजकल ज़मीनी संबंधित बहुत सारे विवाद होते हैं और बहुत सारी जानकारियाँ अगर आपको नहीं हैं, जिससे आप ज़मीन जो खरीद रहे हैं उसके बारे में आपको जानकारी नहीं है, तो इससे क्या होता है कि आप ज़मीन खरीदने में मोटा पैसा आप देते हैं, क्योंकि यहाँ ज़मीन जिस तरह से कीमत बढ़ रही है बहुत पैसे खर्च होते हैं और उस दौरान अगर आपको ज़मीन सही तरीके से नहीं मिले, उसकी जानकारी आपको नहीं है, तो इस कंडीशन में आपका पैसा फंस सकता है। तो इससे रिलेटेड मैंने बहुत सारे वीडियो प्रोवाइड किए हैं, तो आप वीडियो देख सकते हैं। साथ ही साथ आपको कार्य ये करना पड़ेगा कि अपने lekhpal पटवारी से भी वेरीफाई ज़रूर करवाना होगा, क्योंकि यहाँ पर गवर्नमेंट का जो डाटा होता है वो ही सही होता है। ठीक है, अगर गवर्नमेंट का डाटा आपके पास नहीं है तो उस दौरान आपको परेशानी हो सकती है, इसलिए आपको सही जांच, सही पड़ताल बहुत ज़रूरी है। तो ये सारे वीडियो भी आपको मिल जाएंगे। आशा करते हैं आप PLAYLIST में जाएंगे। साथ ही साथ मैंने दो चैनल को लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखी है, उस पर आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, उनको वीडियो देख सकते हैं। साथ ही साथ कोई प्रश्न हो तो कमेंट कर दीजिएगा, उस पर मैं आपको अलग से वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।